आपके साथ हाजरें और टॉपिक लेकर आए हैं मेंच मेंच में दीमोटेक्टिक मेंच की त्रीटमेंट और सारकॉप्टिक मेंच की मेडिकल ट्रीटमेंट तो अाज मात करेंगे कि अमें बॉघD के बारे मेंग की जो मेरीट्रेपमेट कारएं सबसे पहले और सब्सक्राइब कान बना उसको आपको carn इनमम्म के वाद करें कि अपक्छा करती। स्क्रेपिंग के लिए आपको प्रेट के पास जाना पड़ेगा वो स्केन से स्क्रेप करके निकालेगा और उसको फिर डाइग्नोस करके बताएगा आपको आया या डेमोडेक्टिक मेंज है या सारकॉप्टिक मेंज है तो जो डेमोडेक्टिक मेंज है वो आपको बताया था सुपस्क्राइब नहीं किया है विडियो को लाइक नहीं किया है तो काइडिली पहले इसम realizing करachu ले जिदे तो फिर एक आप चले का जो organism होता है वो तो डीमोडेक्टिक मेंज का जो organism होता है जो उसको कॉस्ट करता है उसको हम कहते हैं डीमोडॉक्स केरीज इसकी अब लाइन ओफ ट्रीट्मेंट में जाते हैं टाइम बेस्ट नहीं करेंगे कि यह होता है तो आप डॉक का वेट पहले जुरूर मालूम कर ल अब है इंजक्षण है वह इंजक्षण आयवर मैक्टन है ऑप 2.2 मिली ग्रेम सकाव ले जिए और उसको आपने टोक की वेट के साफ से नहीं तो 0.2 मिली ग्रेम पर केजी में अगर उसका एक किलो वेट है तो आप 0.2 kg देंगे और अगर 2 kg है तो उसको आप 0.4 देंगे 3 kg है तो 0.6 देंगे 4 kg है तो 0.8 देंगे तो इसी तरह से कैलकुलेट करते हैं उसकी डोस में आ लिजिगा तो injection आयवर्मेक्टर आपको 0.2 mg के साथ सब देना है मतलब पठों में देना है जैसे आप वेकसिनेशन देते हैं एक दवाव हफते में 4 हफते के लिए एक दवाव हफते में टैबलेट्स लेनी है आपको तो 30 mg पर kg के साफ़ से टैबलेट्स देनी है जो के 15 दिन तक आपको उसको देनी है डेली एक टैबलेट अब इसके बाद आपके बाद बेंजॉयल पर उक्साइड का शैंपू मार्केट में वह लेकर आएं उसको डेली जब तो उसकी फ्रेट्मे अगरे से फिर एमिट्राज रिट के नाम से एक सुलूशन आता है इसको आप डैलेट करेंगे पानी के नदर 4 ml पर लीटर एक लीटर में 4 ml तक का यह सुलूशन डालके उसको अच्छता से हिला लेजिए और को कपड़ा लेकर उसको गिला करके इसकी बॉड़ी पर स्पंच करें उसकी स्किन पर राम लाम से लगाए रगड़ी एका नहीं उसको पंचिंग देनी करके उसकी बॉड़ी पर लगाए उसके बाद उसको रिंस करके साफ करने और फिर आपके पास एक न्यूट्रिशनल सप्लीमेंट आती है जिसको हम कहते हैं सीरफ न्यूट्रिकॉट ए तो यह आपने टूटी स्पून्स डेली देने हैं तो यह आपका डिमोडेक्टिक मेंज का ट्रीटमेंट था जिसके इंजेक्शन आइवरमेक्टन है एंटिवाटिक है उसकी स्वेलस्पॉर्ण बेधिंग उसकी होजाएगी बेंजॉयल बरुकसाइट साथ एमेटरास सलू नहीं देना है नेक्स वीडियो बनाएंगे हम आपको बताएंगे कों सी मेडिसन देनी है जो के आइवरमेक्टन के रेप्लेस्मेंट में देते हैं तो आइवरमेक्टन प्लीज आप जो भी आपके ऑस्टेशन शेफर्ड डॉग्स हैं और शीव डॉग्स यतने पी हैं उनक या उनको इन्फेक्शन हो सकता है या उनकी इनेफिक शर्क बात आता है तो का सार्कॉप्टिक मैंज जो हो को बटीक के वीł केरीस के जाता है इसके अदर आप पता कराते हैं करें इसको पहले सबसे पहले तो आपने डॉक को अलाइदा कर दें रखें उसकी जगह से क्लीन करें अच्छे अब भी से दोले और रहें डॉक को हमेडिय लेवल ना बढ़े डॉक का नॉर्मल टेमपरिचर पर रखें नॉर्मल टेमपरिचर सब्सक्राइब करें तो आपके पास सबसे पहले तो एंटी पारसिटिक ड्रग लेली नहीं है जिसको मिल्ममाइसीन ओग्जाइम कहते हैं यह पाकिस्ता में अवेलिबले हैं पर जाती है वह लेकर हैं इसकी अटी परसिटिक मेडिसन उसका ट्रीटमेंट करें और उसके बा सबसे पहले आपको लेना है ओफ लॉक्सेसिन यह में एंटिवाइडिक है ओफ लॉक्सेसिन टूहंडड़ एमजी लाज़ डॉक की बदार हो टूहंड़ एमजी बी आईडी देने हैं फाइव डेस के लिए टूहंड़ एमजी दोदफा दिन में मलब 400 एमजी डेली की डोस हैं जो कि आपको पांच दिन तक डॉक को देनी हैं फिर उसके बाद आपके बाता है लीव सिट्रीजीन यह एंटी इंफ्लमेंटरी होती है एंटी एलर्जी होती है यह आप में आते हैं लीव सिट्रीजीन गाए हाई कोड खुलोराइट के रामसे आते हैं तो यह आपने वनस डेली डेली सीरपाजेक आप डेली अपने डॉक को थो पर फैफंट चोटा है तो बड़ा है तो फाइफंट दे दे उसके बाद आपके परास प्रेड़न आता है प्रेडनिस्ट टीरोईड होते हैं यह आपके इमुनिटी सिस्टों को बूस्ट करते हैं इल्नेस के लिए लाइसेवन ड्रग्स दी आती हैं तो प्रेडिस्नॉल 10 के नाम से आती है जिसको देल्टाइब भी कहते हैं यह आजेगी तो आपने दिन में दो दो तेबलेट्स देनी है एक सुम्ह में देनी एक शाम में द को तो शर्थिया इस ट्रीट्मेंट से आपके डॉक की कंडिशन बहतर हो जाएगी और इंशाला आपके डॉक की स्केन के प्रॉब्म रहें कुछ प्रिकॉशन्स हैं को आपने देनी है डॉक को गिली जापना रखेगा जादा गर्मी में रखेगा कंटेजिस डॉक्स के सबस्क्राइब करें डॉक की सबसे इंपॉर्टन चीज़ है कि अगर आपने खाना दिया है तो सुबह में डॉक को खाना ना दे और खाली बैट उसकी डिवामिंग कर दें इन सब रेजिमिन के स्टार्ट करने से पहले ताकि अगर उसके पेट में कुछ कीड़े हैं तो सबस्क्राइब करें लोगों को इससे फाइदा मुच आए इंशाला फिर नेक्स वीडियो के साथ आपके साथ दोबारा हाजिर होंगे आज तरक लिए काफी है और अपना भी ख्याल रखें अपने जानवों का भी ख्याल रखें इंशाला फिर मिलेंगे अलाफिस टेके ये हो आपके होंगे इंशाल रखें रिन प्साल गए करें लोगों का देक्स विएओने लोगवे को इंशाला फिर उनस्क्राइब करेंować लोगों का रखें इंशाला फिरमने अपने दो शैचला हम मुच लोगरा हम न ability को स atención